अंजलि जी, अब हम बात करते हैं कि जैसे आपका चयन भी हो गया, लोग बधाई भी दे रहे हैं और पीठ पीछे लोग बोलते हैं कि वो तो आरक्षण वाली इसलिए हो गया है। कभी आपने ऐसा सुना है या आप किसी और बच्चों का कभी होता था तब इस प्रकार की बातें आपके सामने कभी आई?
द्वारा जो हमें संविधान दिया गया है, सभी सम, सामाजिक समता का जो सिद्धांत रहा है कि सभी समाज में बराबर रहे, प्रत्येक वर्गों को प्रतिनिधित्व मिले, चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो, सामाजिक क्षेत्र हो, तो कहीं ना कहीं उसका बहुत बड़ा एक बेस रहा है, मतलब एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। उसके बिना हम लोग शायद समाज में समानता को प्राप्त नहीं करते।
दोस्तों, आज हमारे बीच में है Anjali Ahake जी और इनकी खासियत में आपको जिस प्रकार से आपने वीडियो का जो टाइटल देख लिया होगा, इन्होंने MPPSC होती मध्य प्रदेश में और उसके माध्यम से उनका जो चयन हुआ है नायाब तहसीलदार में हुआ है। इनका जो सफ़र है या इन्होंने जो मेहनत की है, किस तरीके से की है, हम उनसे बात करेंगे। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, एक बार ये वीडियो को आप पूरा देख लीजिए। यदि आपके बच्चे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है कि इनसे आपके बच्चों को एक मार्गदर्शन मिलेगा और उन्हें एक प्रेरणा मिलेगी। अंजलि जी, सबसे पहले आपका स्वागत है और बधाई।
धन्यवाद सर, धन्यवाद सर।
अंजलि जी, आप सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी जो पढ़ाई जो है, शुरुआती जो पढ़ाई है, वो कहाँ से शुरू हुई?
जी सर, मेरी जो शुरुआती पढ़ाई रही है, पिताजी का जो रहा है ड्यूटी हर्री में रही थी, तो मैंने कक्षा एक से पाँच तक तो शिशु मंदिर से पढ़ा है। इसके पश्चात मैंने कक्षा छः से लेके बारह तक मेरा पूरा जो रहा है छात्रावास रहा है, शासकीय कन्या शिक्षा परिषद छिंदवाड़ा से मैंने पढ़ा है। इसके पश्चात मैंने ग्रेजुएशन जो रहा है मेरा वो इंजीनियरिंग रहा है मैकेनिकल से, जो भी शासकीय रहा है कि शासकीय इंदिरा गांधी इंजीनियरिंग कॉलेज से किया है। इसके पश्चात मेरा रहा कि मुझे प्रशासनिक क्षेत्र में मेरा एक रुझान रहा है, तो मुझे लगा कि मुझे इस क्षेत्र में तैयारी करनी चाहिए, तो मैंने इस तैयारी को स्टार्ट कर दिया था आफ्टर ग्रेजुएशन।
आपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी कर ली और उसके बाद में अचानक आप प्रशासनिक सेवा में आपने तैयारी करने के बारे में सोचा, तो ये किसने बताया? मतलब आपके दिमाग में कैसे आया कि मुझे प्रशासनिक अधिकारी बनना है या इस क्षेत्र में आना है?
जी, ये ऐसा रहा था कि जब हम लोग का इंजीनियरिंग का जो समय था, मेरा शासकीय छात्रावास में रहना था, तो हमारे जो सीनियर मैम लोग थी उन लोग की प्रिपरेशन रही थी कि उन लोग इस समय में कर रही थी कि उनसे पूछा कि क्या है, आप लोग क्या कर रहे हो, तो बोलते हैं हम MPPSC की तैयारी कर रहे हैं प्रशासनिक क्षेत्र में। तो उनके द्वारा मुझे कुछ जानकारी दी गई थी। फिर मुझे लगा कि शायद हाँ, मैं अपना जो एफर्ट है मैं इस क्षेत्र में यदि लगाती हूँ तो मैं शायद वो एक अच्छा होगा मेरे लिए, इसलिए मैंने प्रशासनिक क्षेत्र को चुना और MPPSC की तैयारी स्टार्ट कर दी थी सर।
इसकी तैयारी जब आपने चालू की, पहले तो चार साल की आपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, उसके बाद में कब से शुरुआत की थी, कहाँ से शुरुआत की थी, किस कोचिंग इंस्टीट्यूट से या घर में बैठ के?
अ, सर मेरा ये रहा था कि मेरा जून 2017 में ग्रेजुएशन हो गया था। उसके पश्चात मैंने एक साल थोड़ा ड्रॉप लिया कि मुझे आगे क्या करना है, थोड़ा मैं सोच रही थी क्योंकि मेरा एक यूपीएससी, MPPSC दोनों को लेकर थोड़ा कंफ्यूजिंग थी। तो मैंने एक साल मैं खुद से स्टडी करके सिलेबस को देखती हूँ कि क्या मैं सच में उस चीज़ को कर पाती हूँ या नहीं, क्योंकि मैं आगे बढ़ जाऊँ वो चीज़ ना कर पाऊँ तो एक समय की बर्बादी होती है। तो मैंने एक साल सोचा, पूरा सिलेबस को समझा, सेल्फ पढ़ा था। उसके बाद मैंने एक साल सोचा चलो अब कोचिंग के लिए जाते हैं, इसमें कर सकती हूँ इस चीज़ को। तो मैंने जून 2018 से इंदौर में कोचिंग की है। पूरा एक साल मेरा कोचिंग रहा। इसके पश्चात मैंने 2019 का MPPSC का एग्ज़ाम दिया है और मुझे पहले अटैम्प्ट में ही सफलता मिली और मैं इंटरव्यू कॉल मेरा ऑलरेडी पेंडिंग है 2019 का। और ये जो सिलेक्शन मेरा वर्तमान जो रहा है नायब तहसीलदार के पद पर, ये मेरा वर्ष 2020 का रहा है सर।
मतलब 2019 का भी आने बाकी है।
जी हाँ, अभी आगामी
यदि आपका डीएसपी या उसके ऊपर डिप्टी कलेक्टर के लिए चयन हो जाता है तो फिर आप ये छोड़ देंगे?
हाँ जी सर, मेरा जो अंतिम लक्ष्य डिप्टी कलेक्टर का ही है। तो मेरा ये था कि 2020 में आप एक पद को प्राप्त करें ताकि आप इंटरव्यू में यदि जाते हैं 2019 में तो आप एक बतौर प्रशासनिक अधिकारी जाते हैं तो आपका एक अलग ही रहता है कि आप एक कॉन्फिडेंस में रहते हो, थोड़ा आपका प्रोफाइल ठीक जाता है। तो मेरे लिए एक डिप्टी कलेक्टर के पद पर पहुँचने के लिए 20 में एक, एक पद को लेना बहुत ज़रूरी था जो मैंने हासिल कर लिया है। अब मेरा पूरा लक्ष्य डिप्टी कलेक्टर के पद के लिए ही है कि मैं आगामी उस पद को प्राप्त करूँ और अपने समाज का, अपने शहर का, अपने राज्य का नाम रोशन करूँ सर।
अच्छा अंजलि जी, मैं तो आपको, आपने जो मेहनत की है उसके लिए तो बधाई तो हमने आपको पहले ही दे दी और आपको बधाइयों का कहीं ना कहीं पूरे गांव के, हमारे शहर के लोग दे ही रहे हैं। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो इसकी पढ़ाई हम जब तैयारी करते हैं उसमें यदि कोई बच्चे हमारे ये वीडियो देख रहे हैं, हमारी चर्चा देख रहे हैं, उनके लिए बताइए कि वो तैयारी कैसे करें। कई बार देखा है कि बच्चे क्या करते हैं कि आजकल यूट्यूब आ गया है ऑनलाइन, है ना, तो वो उससे पढ़ाई करे या कोचिंग जाए या खुद से करें, उनके लिए क्या मार्गदर्शन है?
देखिए, मेरा जो डिसीजन एक साल सेल्फ रहा था, फिर मैंने सोचा मैं कोचिंग करती हूँ क्योंकि कोचिंग से आपको एक सही मार्गदर्शन मिल जाता है कि आपको पढ़ना कैसे है। बाकी इसके अलावा जो आपका कार्य, पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, आप कहीं से भी पढ़े, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ें, आप खुद से पढ़ें या फिर आप कोचिंग से पढ़ें, मेहनत आपको खुद से करनी पड़ती है। वो तो एक मार्गदर्शन होता है कि चलिए आपको कैसे पढ़ना है, क्या सिलेबस है, कंटेंट क्या चाहिए आपको, इसलिए आप कोचिंग करते हैं। तो मेरा ये रहता है कि वो बच्चों का खुद का डिसीजन होना चाहिए। मेरा मेरा जो व्यक्तिगत था कि मैंने एक साल कोचिंग किया है, इसके पश्चात वो उसी का एक परिणाम मुझे लगा कि मेरा एक बेस क्लियर रहा था। तो मेरा वर्ष 2019, 2020, 2021 और 2022 अभी तक MPPSC के चार प्री हो चुके हैं, वो मेरे चारों नहीं रुके हैं। तो हाँ जी हाँ, मेरे चारों प्री निकले हैं और मेरे आगामी दो मेंस और एक इंटरव्यू पेंडिंग है सर अभी वर्तमान में।
मतलब आपने जो कहा कि कोचिंग वगैरह से बच्चों को एक मार्गदर्शन मिल जाता है और पढ़ाई उन्हें खुद करनी पड़ती, मेहनत उन्हें खुद करनी। कितने घंटे पढ़ती थी आप?
देखिए, घंटों का तो ऐसा है कि मतलब डेली का तो आपका रूटीन होता ही है, क्योंकि प्रशासनिक क्षेत्र में तो आप छोड़ नहीं सकते पढ़ाई को, तो डेली आप चार पाँच घंटे पढ़ो बहुत। पर जैसे आपका एग्ज़ाम का समय होता है, जैसे प्री का समय होता है, तो आप प्री का जैसे नोटिफिकेशन आ जाता है तो आप लग जाओ, आप फिर आपको दस से बारह घंटे उससे ज़्यादा भी आपको पढ़ना पड़ेगा, जितनी आपकी कैपेसिटी होगी, क्योंकि आपको सिलेबस को पूरा कवर करना रहता है। जब तक आप एक बार सिलेबस को कवर नहीं करोगे, आप रिवाइज़ नहीं करोगे, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि आप पेपर निकाल सकते हो। तो मेरा जो 2019 में प्रिपरेशन रही थी, तो ज- मेरा जनवरी में एग्ज़ाम था और मैंने नवंबर से तैयारी शुरू कर दी। तो मेरा जो तीन महीने था बहुत प्रॉपर प्री रहा था, हर चीज़ मैंने पढ़ा था, तो वो एक बेस मेरा हमेशा से बना रहा है। इसके पश्चात जो मेंस होता है, तो जैसे ही रिजल्ट आता है प्री का, तो आपको पूरे नब्बे दिन मिलते हैं मेंस की तैयारी के लिए। तो आप वो नब्बे दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, आप उसका एक दिन भी वेस्ट नहीं कर सकते। आपका पूरा टाइम टेबल होना चाहिए सिलेबस के अकॉर्डिंग कि आप किस दिन क्या पढ़ रहे हो, कितना आपका सिलेबस कंप्लीट कर रहे हो, कितने दो महीने में आपका कंप्लीट हो जाए, एक महीने आप पूरा रिवाइज़ करो। क्योंकि ये होता है कि जो मेंस का जो होता है, छः एग्ज़ाम होते हैं, ये कंटिन्यू चलते हैं, बिना गैप के चलते हैं। तो आपको इसके लिए आप कंसिस्टेंसी रखनी पड़ती है कि आप कंटिन्यू पढ़ो, रिवाइज़ करते रहो, क्योंकि छः दिन आप एक रात में कुछ पूरा नहीं पढ़ पाओगे। तो आपको एक कॉन्फिडेंस भी मेंटेन करना पड़ता है। कहीं ना कहीं ऐसा होता है मेरे साथ भी कि आपको आत्मविश्वास गिर जाता है कि मैं कर पाऊँगी या नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि नाइन्टी डेज़ बहुत लंबा समय हो जाता है। पर यदि आपके अंदर एक जज्बा होता है करने का, तो फिर आपको कोई ऐसी चीज़ नहीं लगती है कि आपको लगता है कि बस हम करें और वो हो जाएगा, ये चीज़ रहती है।
आपके घर में जैसे आपके मम्मी पापा हैं या आपके और भी रिश्तेदार होंगे, किसके तरफ से ऐसा आपको मार्गदर्शन मिला कि बेटा तेरे को M P P S C करना चाहिए या इंजीनियरिंग में जाना चाहिए? को आपको इस प्रकार का मार्गदर्शन किसने दिया था?
देखिए, मार्गदर्शन तो ये रहा है कि मतलब सपोर्ट पूरा रहा है। माता-पिता से कभी ये चीज़ नहीं रही या फिर उनका कोई डिसीजन मुझ पर थोपा नहीं गया। उनका था कि आपको जो सही लगता है आप वो करिए। आपको ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ मैथ्स लेना, आप मैथ्स लीजिए। आपको उस समय पीईटी चल रहा था, हम लोग के समय लास्ट पीईटी था, तो उससे मुझे था कि गवर्नमेंट यदि मुझे कॉलेज मिलता है तो मैं इंजीनियरिंग करूँगी, अदरवाइज़ मैं नहीं सोची थी इंजीनियरिंग का। तो मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिला तो मैंने सोचा चलो इंजीनियरिंग करते हैं, तो मेरे चार साल इंजीनियरिंग रहा। फिर उनका रहा कि बेटा अब आपको क्या करना है, तो मेरा रहा कि पापा मुझे प्रशासनिक क्षेत्र में जाना, तो मुझे एम पी पी एस सी करना है। तो उनका था ठीक है, हमें तो उतना पता नहीं है उस बारे में, पर हाँ यदि आपको लगता है तो आप करो। तो उन्होंने मुझे बिना किसी संकोच के इंदौर भेज दिया और मैं अभी भी इंदौर में चार साल हो गया है, मैं इंदौर में हूँ। शायद उसी का एक परिणाम है चार साल की मेहनत की कि आज मैं एक प्रशासनिक पद पर चयनित हुई हूँ। सर।
जो बच्चे जैसे अब आ, आप आदिवासी परिवार से आती हैं और कहीं ना कहीं हमारा जो, आ, जो आदिवासी है या जो शोषित वंचित तबके के जो वर्ग के लोग हैं, उनके पास सुविधाओं का बहुत अभाव होता है। कहीं ना कहीं आपके पिताजी के बारे में आपने बताया कि टीचर थे, तो वो एजुकेशन विभाग में आए और कहीं ना कहीं उनको पता था कि एजुकेशन या शिक्षा क्या ताकत होती है, शायद उन्होंने इसीलिए आपको मोटिवेट किया होगा। लेकिन जो गाँव में रहते हैं, जहाँ पे आज भी सड़क नहीं है, जहाँ आज भी स्कूल है तो वहाँ टीचर नहीं होते हैं, वो बच्चे अगर ऐसे हायर एजुकेशन करना चाहें या आपने जो लक्ष्य आपने बना रखा है, उस लक्ष्य को अगर वो गाँव के बच्चे कैसे प्राप्त कर सकते, कभी आप ऐसा सोचती हैं क्या?
हाँ सर, मुझे ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव रहा है कि मैंने छात्रावास में रह के पढ़ा है। शासन संचालित रहता है, आपको निःशुल्क शिक्षा मिलती है, भोजन मिलता है, आवास मिलता है। यदि आप उस छात्रावास में बच्चों को डालते हैं तो एक कहीं ना कहीं माता पिता का एक चिंता भी हट जाती है और एक एक अच्छा इन्वायरमेंट आपको मिलता है वहाँ पे। आप पूरी ओवरऑल आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट वाली चीज़ रहती है। तो वो इसके लिए मेरा ये कहना रहता है कि आप छठवीं या फिर कक्षा एक से ही छात्रावास का उपलब्ध हो जाते हैं शासन संचालित, तो आप उनमें बच्चों को डालें ताकि बच्चों को एक अच्छा इन्वायरमेंट मिले, अच्छी शिक्षा मिले और वो कक्षा बारह तक अपनी पूरी शिक्षा करें, क्योंकि इसके पश्चात भी बच्चों की खुद के अंदर एक इच्छा शक्ति जाग जाती है कि हमको ग्रेजुएशन भी करना है और हमको नौकरी में भी लगना है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप छात्रावास की ओर बच्चों को डालें, बिल्कुल नहीं सब बिना संकोच डालें। इसके अलावा जो जो भी विद्यालय हैं, जो भी प्राथमिक विद्यालय होते हैं, आप वहाँ बच्चों को डालिए। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि शासकीय स्कूल की यदि मैं बात कर रही हूँ कि मेरा तो मैं बहुत गर्व से इस बात को कहती हूँ कि मेरा जो स्कूलिंग रहा है शासकीय रहा है, इसके पश्चात मेरा जो कॉलेज रहा है वो भी शासकीय रहा है और मैं उसके बदौलत ही आज मेरी एक उसका एक पूरा ना पूरा कहीं ना कहीं एक सपोर्ट रहा है, एक कंट्रीब्यूशन रहा है कि मैं आज प्रशासनिक पद पर हूँ सर।
अच्छा अंजलि जी, अब हम बात करते हैं कि जैसे आपका चयन भी हो गया, लोग बधाई भी दे रहे हैं और पीठ पीछे लोग बोलते हैं कि वो तो आरक्षण वाली इसलिए हो गया है। कभी आपने ऐसा सुना है या आप किसी और बच्चों का कभी होता था तब इस प्रकार की बातें आपके सामने कभी आई हैं?
हम ये चीज़ मतलब सुना तो नहीं है, पर मतलब जब कोई भी कहता है तो समझ में ये चीज़ मतलब आपको लगता है कि ऐसा है, पर मुझे ये चीज़ नहीं लगती है। मुझे लगता है कि बच्चा जो होता है किसी भी इसमें रहे, किसी भी वर्ग का रहे, बच्चा मेहनत बहुत करता है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, चाहे वो किसी भी वर्ग का हो। वो अपनी मेहनत यदि उसको उस लक्ष्य को प्राप्त करना है तो उसमें किसी भी प्रकार का वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है, पूरा हंड्रेड परसेंट अपना देता है, क्योंकि माता पिता के सपनों को लेकर कहीं ना कहीं वो बाहर जा रहा होता है। तो मुझे ये चीज़ नहीं लगती है। मुझे लगता है यदि आप मेहनत कर रहे हो तो चीज़ें आपका साथ देती है और आप बिल्कुल सफल होते हो सर।
क्योंकि तो आदिवासी बच्चे भी तो बहुत सारे एग्ज़ाम देते हैं, क्या सभी पास हो जाते हैं क्या?
देखिए, ये तो वो बात हो जाती है कि जो जितनी पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे सेलेक्ट होते हैं। तो मेरा ये कहना रहता है कि आप पूरा मेहनत करिए, आप बस ये सोचिए कि जो एक पोस्ट है वो मेरी है। यदि आप उस एक पोस्ट के लिए हमेशा से डेडिकेटेड हैं तो वो आपकी ज़रूर रहेगी। तो मेरा ये रहता है कि सारे बच्चे मेहनत करते हैं, इसी प्रकार की कोई मानसिकता नहीं होती है। तो आप सारे बच्चे बराबरी से मेहनत करते हो, जो जितनी मेहनत करता है उसे उतना ही मिलता है सर। संविधान के द्वारा रिजर्वेशन जो प्राप्त हुआ है वो कहीं ना कहीं ये रहा है कि प्रत्येक वर्ग का प्रतिनिधित्व समान रूप से होना चाहिए और वो है भी। ऐसा नहीं है कि वो चीज़ नहीं है, वो अभी भी चल रही है और पूरा इसका प्रतिनिधित्व हमें मिल रहा है पर्याप्त रूप में। तो मेरा ये कहना रहता है कि बच्चों में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बच्चे इस चीज़ को लेके ना चलें, अपना पूरा मेहनत करें। हाँ, नंबर ऊपर नीचे हो जाते हैं कट ऑफ, क्योंकि उन्हें रहता है रिजर्वेशन मेंटेन करना रहता है, तो कट नंबर आपके ऊपर नीचे रहते हैं, पर मेहनत में किसी की कोई कमी नहीं रहती है। तो वो चीज़ मुझे हमेशा से रही है कि बच्चों में होना चाहिए कि नहीं, अपनी आप अपनी मेहनत करें, आप अपनी पोस्ट के लिए फ़ाइट करें, तो फिर अवश्य आप सफल होते हैं सर।
मतलब आप अपने जो कंपटीशन करें या प्रतियोगिता करें तो एस सी एस टी या ओबीसी के बच्चों को देख के ना करें, आप अपने वर्ग में जो बच्चे टॉप आते हैं या जिनके अच्छे नंबर आते हैं उनसे कंपटीशन करें।
जी, जी, हाँ, मेरा ये रहता है कि आप कॉम्पिटिशन जो है आप अपनी पद को लेके रहें कि जो भी है, जैसे नोटिफिकेशन आ जाता है तो सबका रहता है MPPSC से सबका ड्रीम डिप्टी कलेक्टर बनने का रहता है, तो हाँ आप उसी को सोचें। आपको पता है कि हर वर्ग में वो पद होता है, तो आप उसके लिए पूरा डेडिकेशन होकर मेहनत करें, कोई ना कोई पद आप प्राप्त कर लेंगे। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप पहली बार में सफल ना हो पाए, कुछ ना कुछ एक नंबर से बच्चे रह जाते हैं, तो पर आप मेहनत ना छोड़िए। यदि आप कंटिन्यू मेहनत करेंगे तो पहली बार दूसरी बार जरूर सफल होंगे, क्योंकि प्रशासनिक क्षेत्र में ऐसा होता है कि बच्चा जरूरी नहीं कि एक बार में ही पद प्राप्त कर लेता है, तो आपको एक लगातार आपको मेहनत नियमित रूप से करनी होती है ताकि आप उस अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। तो मेरा बच्चों से ये कहना रहता है कि आप इस प्रकार की किसी सोच को ना रखें, अपने पद को वो रखें कि मुझे एक पोस्ट चाहिए जो मेरी है और जो हमेशा से मेरी रहेगी, और आप उसको देख के मेहनत करते हैं। सर।
आ, मैं आपकी पृष्ठभूमि जानना चाहूँगा, जैसे आपके परिवार में आपके पिताजी जो हैं टीचर थे, टीचर हैं अभी, और अभी भी टीचर हैं कि वो रिटायर हो गए?
नहीं नहीं, पापा पापा जी वर्तमान में टीचर हैं, उनका प्राथमिक शिक्षक है पापा जी पलासपानी धना धने गाँव में। और माता जी जो रही है मेरी अब वर्तमान में तो गृहिणी, पर वो एक पूर्व सरपंच रही है, पुराना कार्यकाल उनका सरपंच का रहा है, कढ़ैया सरपंच रही हैं। और एक भाई है जो अभी पढ़ रहा है, और बस इतना ही है सर।
और आपके दादाजी?
जी, मेरा जो दादा दादी का रहा है, मेरा जो जन्म स्थान रहा है वो ग्राम साले ढाना रहा है, पीपला कन्हार पंचायत में आता है, रामाकोना में। तो वो जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा ही मतलब पिछड़ा क्षेत्र है अभी भी, मतलब जहाँ जिस समय मैंने पढ़ाई की थी उस समय बच्चे वहाँ पे खदान में काम करने जाते थे, यहाँ पे मैग्नीज खदान पड़ती कच्ची ढाना की। हाँ जी, तो मतलब वो चीज़ समझ में आती है कि एक यदि सौ दो सौ लोग एक गाँव में हैं और आप अकेले पढ़ रहे हो, इसलिए पढ़े हो आप क्योंकि आपके पिताजी शिक्षक ही और आप उस वहाँ से बाहर निकल चुके थे, तो वो उसका कहीं ना कहीं योगदान रहा है कि हाँ पापा जी शिक्षक रहे हैं तो उस बहाने मेरा पढ़ना हुआ। मेरी जो एक सिस्टर है, चाची की बेटी है हेमलता हाके, वो भी वर्तमान में सचिव हैं, वो भी कन्या शिक्षा परिसर से ही पढ़ा, पापा जी ने ही उन्हें पढ़ाया है, तो वो कहीं ना कहीं उनका एक योगदान रहा है। और मेरे नाना जी जो रहे हैं वो भी साले ढाना से हैं, रिटायर्ड शिक्षक हैं। तो ये एक बैकग्राउंड जो एक माहौल था कि आप शिक्षा का महत्व क्या होता है, तो उस चीज़ से कभी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं रहा। आप पढ़ो बेटा, आगे बढ़ो और सफल हो, बस यही आपका लक्ष्य होना चाहिए जीवन का।
अच्छा अंजलि जी, मैं अब आपसे ये भी जानना चाहता हूँ, आपने तो बहुत मेहनत की है और बहुत पढ़ाई की है और कहीं ना कहीं संविधान के बहुत सारे प्रावधानों के बारे में भी, भी आपने अध्ययन किया होगा। आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जिस प्रकार से भारतीय संविधान में S C, S T, O B C या देश के हर लोगों को आगे बढ़ने के जो देश के मुख्य धारा में शामिल होने के जो प्रावधान बने हैं, सुविधाएं दी गई है, अगर वो नहीं होता तो ये जो वर्ग के बच्चे आज इस फील्ड में आ रहे हैं तो क्या ये संभव हो पाता?
जी बिल्कुल नहीं है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी द्वारा जो हमें संविधान दिया गया है, सभी सम, सामाजिक समता का जो सिद्धांत रहा है कि सभी समाज में बराबर रहे, प्रत्येक वर्गों को प्रतिनिधित्व मिले, चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो, सामाजिक क्षेत्र हो, तो कहीं ना कहीं उसका बहुत बड़ा एक बेस रहा है, मतलब एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, उसके बिना हम लोग शायद समाज में समानता को प्राप्त नहीं करते। और हर वर्ग का जो प्रतिनिधित्व उन्होंने उनके द्वारा निश्चित किया गया है, वो उसका बहुत बड़ा योगदान रहा है सर। इस चीज़ को तो मैं बिल्कुल मानती हूँ सर।
पूरे देश के लोगों को या आपकी उम्र के जो भी बच्चे हैं या युवा हैं, उन्हें क्या मार्गदर्शन देना चाह चाहती हैं या उन्हें क्या संदेश देना चाहती
जी बिल्कुल सर। मेरा जो मानना है अभी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, चाहे अभी स्कूल के बच्चे हो या फिर जो युवा जो रोज़गार की तैयारी कर रहे हो, कोई व्यवसाय के लिए कर रहे हो, मेरा कहना यह रहता है कि आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। दूसरी बात यह है कि माता-पिता आपको पढ़ाने में किसी प्रकार की कोई वो नहीं रखते हैं, वो अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देते हैं, अपने बच्चों को सारी सुविधाएँ उपलब्ध कराते हैं। तो आप उस चीज़ को एक प्लस पॉइंट की तरह लें और अपनी तरफ से पूरी मेहनत करें, क्योंकि उनके सपने कहीं ना कहीं आपसे जुड़े होते हैं। और एक बच्चे का माता-पिता के लिए एक पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि वो अपने माता-पिता के सपनों को पूरा करे, उनका नाम रोशन करे और आगे बढ़े।
हैं? अंजलि जी, आपसे बात करते हुए मुझे ऐसा लग रहा था कि और बात किया जाए, क्योंकि आप कहीं ना कहीं एजुकेशन फील्ड में हैं और उसके कारण आप इस ओहदे में पहुँच रही हैं।
जी जी। जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल शिक्षा जी।
और डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था, शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा।
जी जी। जी बिल्कुल।
तो मेरा मानना यह है कि शिक्षा महत्वपूर्ण टूल है व्यक्ति के जीवन के लिए। तो शिक्षा से क्या बदलाव आ सकते हैं लोगों के जीवन में, ये मैं जानना चाहता हूँ हमारे दर्शकों के लिए।
जी बिल्कुल। शिक्षा तो देखिए एक महत्वपूर्ण आधार है आपके जीवन का, आपकी समझदारी को बढ़ाता है, क्योंकि समझदार प्रत्येक व्यक्ति होता है, यदि वो शिक्षित भी होता है तो कहीं ना कहीं वो सही रास्ते पे जाता है। तो शिक्षा एक बहुत बड़ा एक टूल है हमारे समाज में, समाज को आगे बढ़ाने का, लोगों को अपने बच्चों को अपने सपनों को पूरा करने का। तो मेरा मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षित होना चाहिए अपना पूरी क्षमता के साथ, जहाँ तक संभव हो व्यक्ति शिक्षित हो और आगे बढ़े।
से जो आजकल हम देख रहे हैं सोशल में एक ट्रेंड चल रहा है, मेरे ख्याल से पूरे मध्य प्रदेश में ऐसा चल रहा है और महाराष्ट्र में भी। यूपी और बिहार में बच्चे यूपीएससी या फिर आईएएस ये आईपीएस की फील्ड में जाना चाहते हैं, लेकिन एमपी में या महाराष्ट्र में देखा है हर बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, हर बच्चा इंजीनियर बनना चाहता है। जो एक दौड़ चल रही है।
हाँ जी, जी बिल्कुल। इसे हम लोग कहते हैं कि एक भेड़ चाल हम कहते हैं कि आपने इंजीनियरिंग किया, सब इंजीनियरिंग कर लो, एमबीए किया, एमबीए, क्योंकि दो ही ट्रेंड चलते हैं बतौर। बाकी आप लॉ की यदि हम बात करें, हम लोग नॉर्मली बात करते हैं तो इस क्षेत्र में बच्चे नहीं दिखते हैं। ये चीज़ हमें समझ में आती है कि कानून के क्षेत्र में बच्चों का जो एक होना चाहिए वो नहीं है हमारे इससे। तो मेरा मानना ये है कि माता पिता की एक जिम्मेदारी बनती है कि सामाजिक दबाव से बच्चों को ना देखें, क्योंकि ये चीज़ हम अपने बच्चों में भी देखते हैं जहाँ पर हम पढ़ रहे होते हैं कि वो सिर्फ एक ट्रेंड के कारण प्रशासनिक क्षेत्र में आए हैं, वो उनका कोई लक्ष्य नहीं है कि हाँ हमारे मामा का बेटा कर रहा है, ये कर रहा है तो बेटा आप भी कर लो। पर माता पिता को ये चाहिए कि आप उनसे पूछो कि बेटा आपको करना क्या है, क्योंकि समय बहुत ही महत्वपूर्ण होता है आपका जीवन का। यदि आप ट्वेंटी ग्रेजुएशन के बाद यदि आप अंडर थर्टी की आप बात कर रहे हो, यदि इस, इस समय आप सफल नहीं होते हो तो कहीं ना कहीं आपका ही लॉस इस चीज़ में होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें माता पिता कि बच्चों से उनके सपने पूछें, उनका लक्ष्य क्या है।
उनकी क्षमताएँ क्या है, क्योंकि बच्चे अपनी क्षमताओं को पहचानते नहीं, उस लक्ष्य, उस रास्ते पे चल जाते हैं, तो वो भी एक नुकसानदेह हो जाता है, क्योंकि आपका समय बर्बाद हो रहा होता है और बाकी आपके आगे वाले साथ वाले आगे आगे निकल जाते हैं, तो आप डिमोटिवेट भी हो जाते हो। तो पेरेंट्स का मेरे तरफ से ये एक अभिभावकों से पूरा अनुरोध है कि अपने बच्चों को जो भी करना है, चाहे वो प्राइवेट जॉब करना चाहे, चाहे वो किसी व्यवसाय को करना चाहे, या फिर किसी और खेल में उसकी रुचि है, विशेषकर खेल में यदि उसकी रुचि है, संगीत में रुचि है, या फिर वो प्रशासनिक क्षेत्र में जाना चाहे, या फिर किसी टीचर बनना चाहे, नाकेदार, जो भी क्षेत्र में जाना चाहते हैं, उनको पूरा सपोर्ट दीजिए। और बच्चों की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है इसके साथ ही कि अपने माता पिता के लिए आपने कहा है कि पापा ये मेरा लक्ष्य है, तो आप उसे पूरा हंड्रेड परसेंट दीजिए और पूरी तरह सफल हुई, ताकि माता पिता को लगे कि हाँ बेटा आपका जो डिसीजन था वो गलत नहीं था और हमारा सपोर्ट आपका पूरा रहेगा।
चलिए अंजलि जी, आपने काफ़ी महत्वपूर्ण बातें की। हम आपको ये मंगल कामनाएं देते हैं कि आने वाले समय में, अभी आप नायाब तहसीलदार बनी हैं, आने वाले समय में और भी आपके हो सकते परिणाम आने वाले हैं, तो आप शायद डीएसपी या डिप्टी कलेक्टर बने, है ना, हमारी ऐसी मंगल कामनाएं हैं। यदि नहीं बन पाएंगी तो अगले बार फिर से प्रयास कीजिएगा।
जी, जी, प्रयास करना हमारा का प्रयास करना हमारा कार्य है, वो मैं कर रही हूँ। मेरा लक्ष्य था, क्योंकि अभी समय है मेरे पास थोड़ा, तो मेरा है कि अपना कंटिन्यूटी छोड़नी नहीं है मुझे। अभी आगामी पास दो मेंस भी है और एक इंटरव्यू है, तो मेरा पूरा प्रयास है कि मैं उस लक्ष्य को प्राप्त करूँ, आप लोगों का आशीर्वाद और शुभकामनाओं के साथ। सर।
चलिए धन्यवाद, आपने हमसे बात की उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं WLBS news channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।